Good morning friends, welcome to my channel. So friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ हरी धनिया पत्ती की चटनी और टमाटर की चटनी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी टेम्पटिंग लग रही है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसे कैसे बनाना है फ्रेंड्स। अभी जाड़े का मौसम है, अभी तो धनिया काफ़ी फ्रेश मिल रही है। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने ली है धनिया पत्ती, अपने बागान की फ्रेश धनिया पत्ती ली है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने Tomato लिए हैं, हरे लाल टमाटर लिए हैं और हरी धनिया पत्ती मैंने बागान से ली है अपनी। तो देखिए काफ़ी फ्रेश है ये। तो इस सबसे पहले मैं टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी और धनिया पत्ती को भी मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। और यहाँ मैंने अदरक का एक पीस लिया है, तो इसे भी मैं आधा, ज़्यादा नहीं, आधा पीस में कट करके काट लूँगी। तो देखिए यहाँ मैं टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये चटनी आप ज़रूर बनाएँ फ्रेंड्स, ये काफ़ी टेस्टी होती है। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ भी खा सकते हैं और पराठे के साथ भी ये काफ़ी टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से टमाटर को मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट ले रही हूँ और मैं अब इसे पीस लूँगी मिक्सर ग्राइंडर में। और यहाँ मेरी धनिया पत्ती आ गई है और अदरक के टुकड़ों को भी मैं छोटे छोटे पीसेस में काट लूँगी। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर रख दूँगी। एक बॉल यहाँ मैंने लिया है, इसमें मैं इसे काट कर रख दूँगी। तो इस तरीके से आपको भी छोटे छोटे टुकड़ों में इसे काटना है फ्रेंड्स। और काट के इसे काफ़ी बारीक बारीक काटने से क्या होता है फ्रेंड्स कि इसको पीसने पीसते हैं तो अच्छे तरीके से ये पीस जाती है। और देखिए धनिया भी मैंने यहाँ अच्छे तरीके से धो के ले लिया है। तो इस तरीके से मैं काट रही हूँ और इसे खूब छोटे छोटे पीसेस में काट के अच्छे छोटे छोटे टुकड़ों में काट देंगे हम इस तरीके से। और काट के इसे मिक्सी जार में ग्राइंडर, मिक्सी ग्राइंडर में इसे डाल दूँगी मैं। तो देखिए इस तरीके से हमें यहाँ काटना है ये। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो देखिए यहाँ मेरी धनिया कट चुकी है और अब मैं यहाँ पे एक मिक्सर ग्राइंडर ले रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए अच्छे तरीके से मैंने इसे काट लिया है धनिया को और अब मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल दूँगी। तो इस जार में मैं इसे डालती हूँ, जितना धनिया मैंने यहाँ पे लिया है उसे मैं डाल देती हूँ। और Tomato भी मैंने कट करके रख दिए हैं फ्रेंड्स, इसे भी मैं डाल देती हूँ। तो यहाँ मैंने टमाटर को भी डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से मैं टमाटर भी जो मैंने काट के रखे वो सबको मैं डाल दूँगी। और यहाँ मैंने कुछ अदरक के पीसेस जो काटे थे उसे भी मैं डाल दूँगी। और एक चम्मच के करीब मैं इसमें तेल डालूँगी फ्रेंड्स। तो देखिए एक चम्मच के करीब मेरा तेल है इसमें।
और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक चम्मच और थोड़ा सा हल्का सा और मैं डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और थोड़ी सी मैं यहाँ पे लाल मिर्च ले रही हूँ, देगी मिर्च, ये ज़्यादा तीखी नहीं है फ्रेंड्स, आपको अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना लेना है, या हरी मिर्च भी आप चाहे तो ले सकते हैं। तो देखिए हमारी चटनी इस तरीके से बन के रेडी हो चुकी है। तो अब फ्रेंड्स इसमें मैं थोड़ा सा नींबू मैंने काट के रखा है हाफ़ पीस, उसे मैं थोड़ा सा इसमें उसकी बीज निकालूँगी और बीज निकाल के और इसमें मैं चटनी में मैं डाल देती हूँ। तो देखिए थोड़ा हाफ हाफ कटा हुआ नींबू ही मैं यहाँ ले रही हूँ फ्रेंड्स, एक पूरा नींबू मैंने नहीं लिया है, हाफ नींबू लेके मैं इसके बीज निकाल को इसके रस को मैं इसमें डाल देती हूँ और मिक्स कर देती हूँ मिक्सर जार में। और अब मिक्सर जार में हमारा ये मिक्स हो चुका है अच्छे तरीके से, तो मैं इसे बाउल में निकाल लेती हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने इसे यहाँ बाउल में निकाल लिया है और थोड़ा सा मैं इसे टमाटर और धनिया पत्ती से गार्निश कर रही हूँ। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स तो आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबाएँ। और देखिए इस तरीके से आप भी बना के ट्राई करके देखिए घर में, ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। Okay, thank you for watching my channel friends, bye.